नमस्कार दोस्तों, सक्षमता परीक्षा उत्तीर्ण विशेष शिक्षकों की पोस्टिंग सितंबर में। तो दोस्तों, पेपर में जो भी मन हो वो छाप दे रहा है, देख सकते हैं। पहले चरण की सक्षमता परीक्षा उत्तीर्ण नियोजित शिक्षकों की विशेष शिक्षकों के रूप में पदस्थापना सितंबर में होने की संभावना है। दरअसल शिक्षा विभाग का आकलन है कि इनकी काउंसलिंग की प्रक्रिया 30 अगस्त तक पूरी कर ली जाएगी, जबकि दोस्तों अभी बहुत शिक्षकों का काउंसलिंग बाकी है, सितंबर में भी होगा क्योंकि अभी तक स्लॉट नहीं जारी हुआ है और मैसेज भी नहीं आया है। अभी तक अस्सी हज़ार नियोजित शिक्षकों की काउंसलिंग प्रक्रिया पूरी हो चुकी है। शिक्षा विभाग के अनुसार एक लाख सतासी हज़ार शिक्षकों की काउंसलिंग कराई जानी है। करीब एक लाख से अधिक शिक्षकों की काउंसलिंग बाकी रह गई है। शिवहर और शेखपुरा जिले में काउंसलिंग प्रक्रिया पूरी हो चुकी है। वर्तमान में चल रही काउंसलिंग में नियोजित शिक्षकों के शैक्षणिक व प्रशैक्षणिक दस्तावेजों की जांच चल रही है। तो दोस्तों देखिए, सितंबर माह का कम उम्मीद रखिए, अक्टूबर नवंबर में आपका पोस्टिंग हो सकता है। देख सकते हैं जिस धीमी गति प्रक्रिया से काउंसलिंग हो रहा है, क्योंकि दोस्तों सबसे पहले सभी का काउंसलिंग होगा, उसके बाद सकते हैं जिन शिक्षकों की नहीं हुई काउंसलिंग दोबारा होगी। तो दोस्तों इनका काउंसलिंग होगा, उसके बाद देख सकते हैं न्यूज में दिया गया है। पटना जिले में शिक्षकों की काउंसलिंग डीआरसीसी कार्यालय में चल रही है। सोमवार को सक्षमता पास 250 शिक्षकों को काउंसलिंग के लिए बुलाया गया था। इनमें दो से दो सौ चौवालीस शिक्षकों की काउंसलिंग के दौरान कागजातों की जांच की गई। छह शिक्षक किन्हीं कारणों से शामिल नहीं हो सके। जिला कार्यक्रम पदाधिकारी राजकमल ने बताया कि उन्होंने बताया कि बहुत सारे ऐसे शिक्षकों की काउंसलिंग हुई जिनके पास कागजात पूरी नहीं थी, उनको नो फाउंड में डाल दिया गया। नो फाउंड वाले शिक्षकों की दोबारा होगी काउंसलिंग, देख सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों मान लीजिए अभी सभी का काउंसलिंग होगा, उसके बाद मान लीजिए पाँच से दस प्रतिशत है जो काउंसलिंग में भाग नहीं लिए हैं या डाउटफुल लिखा गया है, जो भी उनका नहीं हो पाया है तो उनको दोबारा बुलाया जाएगा। तो ऐसे ही आप लोग का सितंबर माह समाप्त हो जाएगा। तो दोस्तों अक्टूबर में हो सकता है आपका पोस्टिंग हो। तो दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए होंगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जो भी अपडेट होता है आप लोग के पास पहुंचा देता हूं, सक्षमता पास संबंधित शिक्षकों से संबंधित और नियोजित शिक्षकों से संबंधित। तो दोस्तों अब मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।